Hello friends, welcome back to my channel. Friend आप लोग कैसे हो ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके हम आ गए। फ्रेंड आज जा रहे हैं अचारी मसाला बनाएंगे, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। अचारी मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मसाले हैं, यहाँ पर कलौंजी दाने हैं, यहाँ पर कलौंजी दाने के 2 चम्मच ले लिए हैं। मेथी दाना है, मेथी दाना 1 चम्मच है। यहाँ पर मिर्च है, लाल वाली मिर्च है, ये तीखी रहती हैं, आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। और हल्दी है 1 चम्मच, नमक है, अजवाइन है एक यानी 2 चम्मच, और राई है 3 चम्मच, और एक खड़ा धनिया है यानी 1 कप है खड़ा धनिया, और सौंफ है 2 चम्मच, और जीरा भी है 2 चम्मच, और 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, और हींग है। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले हम ये जो मसाले हैं तो इनको रोस्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड रोस्ट करने के लिए सबसे पहले हम गैस ऑन कर लेते हैं। गैस पर एक पैन चढ़ा देंगे। तो देखिए फ्रेंड, गैस पर पैन रख दिए हैं। अब इसमें जो मसाले को रोस्ट करना है सभी मसाले को इसमें डाल देंगे। तो ये जीरा डाल देते हैं, राई दाना डाल देते हैं, सौंफ डाल देते हैं, और मेथी दाना डाल देते हैं, और अजवाइन डाल देते हैं, और यहाँ पर खड़ा धनिया डाल देते हैं, और ये कलौंजी दाना डाल देते हैं, और ये मिर्च डाल देते हैं। अब इनको चला देते हैं। यानी गैस को यहाँ पर एकदम स्लो रखना है, तेज़ नहीं रखना है, नहीं तो मसाले जो हैं तो जल जाएंगे। स्लो ही में ही मसाले को रोस्ट करना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, इसको चलाते हुए रोस्ट करना है। फ्रेंड अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हम कोई भी वीडियो डालें आप लोगों को नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। यहाँ पर चलाते हुए इनको रोस्ट कर लेते हैं। फ्रेंड ये मसाले आप यानी अभी इस समय अचार का मौसम चल रहा है, तो आप ये मसाला बना के अचार यानी जब भी आपका मन करे तो डाल सकते हैं। और सब्जियों में ये अचारी जो ये मसाला है तो सब्जियों में भी यूज कर सकते हैं। अचारी सब्जियों में जो जिसमें यानी अचारी सब्जियां जो होती हैं तो उसमें ये मसाला लगते हैं, तो उसमें यूज कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, ये रोस्ट हो चुका है जो है, तो इसमें भीनी भीनी खुशबू आने लगी है। ज़्यादा हमको इसको नहीं रोस्ट नहीं करना है, इसका यानी जो कच्चापन है तो ये चला जाए।
और तो इतना तक रोस्ट करना है। तो देखिए फ्रेंड, इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं और ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा हो जाएगा तब इसको हम पीसेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये ठंडा हो चुका है। अब इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल के पीस लेते हैं। अब इसको यानी पीस लेते हैं, इसका ढक्कन जो है तो कैप लगा देते हैं। देखिए फ्रेंड, अच्छे से पीस लिए हैं। ज़्यादा इसको बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा सा यानी हल्का दरदरा ही होना चाहिए। जो अचारी मसाला होता है तो हल्का दरदरा ही होता है। तो इसको अच्छे से पीस लिए हैं। अब इसमें हम नमक डाल देते नहीं, हल्दी डाल देते हैं 1 चम्मच, और नमक डाल देते हैं, ज़्यादा नमक नहीं डालना है, 1 चम्मच हमने डाले हैं। और यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं ना। लाल मिर्च पाउडर अगर आप डालना चाहते हो डालिए, नहीं तो इसमें जो लाल वाली मिर्च है तो वो तीखी यानी तीखा के लिए डाली हुई है, तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से मिला देते हैं। तो देखिए फ्रेंड, अच्छे से मिला दिए हैं। और हींग, आप हींग भी डाल सकते हैं अगर तुरंत के लिए बना रहे हैं। अगर इसको स्टोर करने के लिए तो स्टोर करके रख दीजिए। जब भी आपको यानी Achari सब्जी बनाना हो तब उस समय हींग डाल दीजिए। तो हम अभी इसको यूज करेंगे, अभी अचार बनाना है तो हींग डाल देते हैं। इसको अच्छे से मिला देते हैं। तो देखिए फ्रेंड, अचारी मसाला बनके तैयार हो चुका है। आप लोगों को हमारा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.